गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम बात करेंगे armature reaction के बारे में। Armature reaction in DC generator और मोटर। Armature reaction में क्या होता है? Armature reaction में आपका जो मेन फ्लक्स है, आर्मेचर फ्लक्स की वजह से डिस्टर्ब हो जाता है। ये फिगर में आपका दिखाया गया है, ये डिस्टर्ब हो गया है। इसी को armature reaction कहते हैं। इसमें नो लोड कंडीशन में जो आपका फ्लक्स है, वो ये सीधा एन से एस की तरफ़ जाता है। यानी इस एंगल से होते हुए ऐसे जाएगा नो लोड स्थिति में। लेकिन जैसे ही generator पर लोड बढ़ता है तो आर्मेचर तो आर्मेचर में भी एक फ्लक्स जनरेट हो जाता है, जो मेन आर्मे जो generator के मेन फ्लक्स को डिस्टर्ब करता है। इसी को armature reaction कहते हैं। और ये जी एन ए है, ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस, ये एम एन ए है, मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस। ये नो लोड कंडीशन में G M, G N A और एम एन ए एक ही डायरेक्शन में होते हैं। और जैसे ही generator पे लोड पड़ता है तो ये ये जी एन ए शिफ्ट होके यहाँ इस कंडीशन में आ जाता है, यानी जी एन ए और एम एन ए के बीच में एक एंगल बनता है। तो ये आपका generator पे लोड की स्थिति में ही होता है, यानी नो लोड पे जी एन ए और एम एन ए एक ही डायरेक्शन में होंगे। और जैसे जैसे generator पर लोड आता है तो ये एम एन ए शिफ्ट होता चला जाता है। और आपका शिफ्ट होने के बाद जो एंगल बनाएगा उसको ही armature reaction बोलेंगे, जिससे मेन फ्लक्स आर्मेचर फ्लक्स की वजह से डिस्टर्ब हो जाता है। और इसमें क्या है, वोल्टेज ड्रॉप हो जाता है, आपका generator का वोल्टेज ड्रॉप होगा armature reaction के कारण। ठीक है, ओके, thank you.